Hello guys, welcome back to my channel trendy fashion. आज की वीडियो में हम देखेंगे navratri के नौ दिनों में देवी दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए अलग अलग रंगों के कपड़े पहनने चाहिए। आइए जानें किस दिन कौन से रंग के कपड़े पहनना शुभ होता है। पहले दिन orange रंग के कपड़े पहने। नारंगी या गेरुआ रंग के लिए कहा जाता है कि यह रंग त्याग का प्रतीक होता है। नारंगी, गेरुआ, भगवा या केसरिया रंग को जीवन में आने वाले नए प्रकाश के तौर पर देखा जाता है। टू फ्रेंड, आप लोगों को ये डिज़ाइन, ये आइडियाज़, ये वीडियो, ये कलेक्शन पसंद आएंगे। आप इस कलेक्शन, आइडियाज़, ये वीडियो को मिस नहीं कीजिएगा। एंड तक देखिए और अपने friends, family members, relatives, neighbour सब लोगों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि वो भी हमारे आइडियाज़ और कलेक्शन, वीडियोस को देखें और हमें कमेंट्स करके बताएं आपको ये कलेक्शन और आइडियाज़ कैसे लगे और आप किस टाइप के वीडियो देखना चाहते हैं। आप लोगों के लिए उसी टाइप के वीडियोस, आइडियाज़, कलेक्शन लेके आएंगे। आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले और हमारे कलेक्शन, आइडियाज़ को देख सके।